अपनी जिंद्गी से कभी भी नाराज मत होना, क्या पता आप जैसी जिंद्गी किसी दूसरे लोगों का सपना हो। बहुत मजबूत हो जाते हैं वो लोग जो अंदर चे तूट जाते हैं। जिद्गी को इतनी सच्ती मत बनाओ कि दो कोड़ी के लोग खेल कर चले जाएं मैं जानता हूं कि मैं कुछ तो हूं क्योंकि वो कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता प्रक्ता रहा उमर बर शाकत दुआओं की दंग रहा गया देखकर शाकत दुआओं की प्रबु कहते हैं तू सोने से पहले सब को माफ कर मैं उटने से पहले तुझे माफ कर दूँगा आकेले रहना अच्छा है बजाएं उनके साथ रहने के जिने तुमारी कदर नहीं जिन्द्गी एक ऐसी किताब है जिसकी अजारों पन्ने अभी तक आपने पड़े ही नहीं किसी ने क्या खूब लिखा है मैं पसंद तो बहुत हूँ सबको पर जब उनको मेरी जर्ट होती है तब कभी मैं अपने हाथों की लकिरों में ना उलजा क्योंकि मुझे पता था कि किस्मत का लिखा भी बदला जाज सकता है दर दर बटक रही पर दर नहीं मिला उस माप के चार बेटे पर रहने को घर नहीं मिला जिन्दगी जीने के दो तरीके हैं एक तो वो जो पसंद है उसे आसिल करो दूसरा जो आसिल है उसे तुम पसंद करना सीख लो चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है और इंसान की कीमत खोने के बाद चाए कसूर किसी का भी हो लेकिन रिस्तों में आसू हमेशा बेकसूर ही बहता है कोई बरुसा तोड़े तो उसका भी दन्यवाद करें वह में सिकाते हैं कि बरुसा बहुत सो समझ कर करना चाहिए तुमारे दिल की चुबन भी जरूर कम होगी किसी के पाउं से काटा निगाल कर देखी जिनके पास उमीद है वह लागवार हार के भी नहीं आता विजेता वो नहीं बनते जो कभी ऐस्पल नहीं हुए बलकि वो बनते हैं जो कभी हार ही नहीं मानते थैंक्स पोर वाचिंग, लाइक और सब्स्क्राइब मी